teenGhunghatwaliBahu की बारिश में नहाने वाली मॉडर्न सास।
अरे इस घर में मुझे आज चाय मिलेगी या नहीं? सोमलता, अरे ओ सोमलता, कहाँ रह गई?
क्यों सुबह सुबह चिल्ला रहे हो?
हे भगवान, ये तुमने अपना क्या हाल बना लिया है? ये कैसे कपड़े पहने हैं तुमने?
इसे जीन्स और क्रॉप टॉप कहते हैं।
शादी लायक तुम्हारे तीन बेटे हैं, तुम्हें ऐसे कपड़े पहनते हुए जरा भी शर्म नहीं आती?
बिल्कुल नहीं, मैं तो कह रही हूँ आप भी ये कुर्ता पहनना छोड़ दीजिए और पैंट शर्ट पहनिए। सोमलता की बात सुन Mahendra बिना कुछ कहे गुस्से में सीधा अपने दोस्त दिनेश के घर आ जाता है।
क्या हुआ Mahendra, काफी उदास लग रहे हो?
अरे क्या बताऊं दिनेश, तुम तो मेरी पत्नी सोमलता को अच्छे से जानते हो। न जाने शहर जाने के बाद उसे क्या हो गया। सीता से सीधा शीला बन गई है। मुझे तो डर है कल को अगर वो अपनी जैसी बहुएं ले आई तो क्या होगा। अरे मेरा स्वर्ग जैसा घर तो क्लब बनकर रह जाएगा।
तो तुम एक काम क्यों नहीं करते, अपने बेटों की शादी शहर की बजाय गांव की लड़कियों से करवा दो। मेरा गांव में एक बहुत अच्छा दोस्त है, इत्तेफाक से उसकी भी तीन बेटियां हैं। अगर तुम चाहो तो उससे मिलकर देख लो, लड़कियां पसंद आए तो रिश्ता तय कर देना।
दिनेश की बात Mahendra को काफी हद तक सही लगती है। Mahendra अगले दिन ही दिनेश के साथ गांव जाता है और उसकी दोस्त की तीनों गांव की बेटियों को पसंद कर अपने बेटे से रिश्ता तय कर देता है। लेकिन जैसे ही ये बात सोमलता को पता चलती है, आपका दिमाग तो नहीं खराब हो गया? आप इस घर में गांव की बहुएं लाना चाहते हैं? मेरे रहते हुए मैं ऐसा नहीं होने दूंगी।
भूलो मत, इस घर का मुखिया मैं हूं, ना कि तुम, समझी? अगर इस घर में बहुएं आएंगी तो मेरी पसंद की, ना कि तुम्हारी पसंद की।
अपने पति के आगे सोमलता चाहते हुए भी कुछ नहीं बोल पाती और कुछ ही हफ्तों में Mahendra गांव की लड़कियों को अपने घर की बहू बनाकर ले आता है।
सोमलता, बहुएं कब से घर के दरवाजे पर खड़ी हैं, जल्दी से उनकी आरती उतारकर उनका गृह प्रवेश करो।
बहुएं जिसकी पसंद की हैं वही इनका गृह प्रवेश करे, मैं तो चली सोने।
बहू अपनी सास की बातों का ज्यादा बुरा मत मानना, वो क्या है ना, उसके ऊपर का माला थोड़ा खराब है। <laughs>
अपने ससुर Mahendra की बात सुन तीनों घूंघट ओढ़े हुए बहुएं गीता, गायत्री और लक्ष्मी घूंघट में ही हंसने लगती हैं, जिसके बाद Mahendra अपने तीनों बहुओं का गृह प्रवेश करता है और ऐसे ही शादी का पहला दिन गुजर जाता है। अगले दिन होते ही तीनों गांव की बहुएं सुबह सुबह उठकर भगवान की पूजा पाठ कर घूंघट ओढ़े ही सबके लिए तरह तरह के पकवान बनाती हैं।
अरे वाह बहू, तुमने तो पूरा देसी खाना बनाया है। कितने सालों बाद मुझे अपने गांव का खाना नसीब होगा। वाह वाह, गाजर का हलवा, ओहो हो, वो भी देसी घी में बना हुआ, और ये गर्मा गर्म पूरी आलू की सब्जी। वाह वाह वाह। अरे सोमलता, तुम भी खाओ।
आप ही खाओ, मुझे इन चीजों को खाकर अपना फैट नहीं बढ़ाना। कितनी गंदी बदबू आ रही है इनमें से। और ये क्या, तुम तीनों ने ये बावन गज का घूंघट क्यों डाल रखा है?
माँ जी, हमारे गांव में सभी लड़कियां शादी के बाद घूंघट में ही रहती हैं, इससे हमारी संस्कृति झलकती है। वो तुम्हारा गांव था और ये शहर है, यहाँ पर ऐसे घूंघट डालकर घूमोगी ना तो हर कोई तुम पर हंसेगा। कोई बात नहीं माँ जी, यहाँ के लोग भले ही अपनी संस्कृति भूल गए हैं, लेकिन हम नहीं भूले। एक बात कहें माँ जी, आप जिस तरह से कपड़े पहन रही हैं ये हमारी संस्कृति नहीं है। हमारी बात मानिए तो आप भी सूट सलवार और साड़ी पहनना शुरू कर दीजिए। तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम अब मुझे बताओगी कि मुझे क्या पहनना है क्या नहीं।
अरे बस सोमलता, आज बहुओं का पहला दिन है और तुम उन पर गुस्सा कर रही हो। अरे वैसे उन्होंने गलत क्या कहा? जो भी कह रही हैं सही कह रही हैं।
आप तो चुप ही करिए, कहाँ फंस गई मैं आप जैसे गांव देहातियों के बीच में। इतना कहकर सोमलता गुस्से में बिना नाश्ता किए ही चली जाती है और ऐसे ही वक्त गुजरता रहता है। अच्छा हुआ तुम आ गई, कितने दिन हो गए हम एक दूसरे से मिले हुए। हाँ, लास्ट टाइम हम लोग कनिका की किटी पार्टी में ही मिले थे, उसके बाद कहाँ मिलना हुआ। वैसे तुम्हारी बहुएं कहाँ हैं, कहीं दिख नहीं रही। सोमलता की सहेली स्नेहा जैसे ही उसकी तीनों बहुओं के बारे में पूछती है कि तभी उसकी तीनों बहुएं घूंघट ओढ़ी हाथों में नाश्ते की प्लेट लिए उनकी तरफ आ रही होती हैं कि अचानक घूंघट की वजह से लक्ष्मी का पैर गलती से टेबल से टकरा जाता है और वो सीधा नीचे गिरती है।
अरे लक्ष्मी बहू, आराम से, ज्यादा लगी तो नहीं?
नहीं पिताजी, बस पैर में थोड़ी मोच आ गई है। वो तो आएगी ही, अपनी हाइट से लंबा घूंघट जोड़ोगी। सोमलता, ये कैसी बहू लाई हो, खुद तो इतनी मॉडर्न हो और बहुएं घूंघट वाली लेकर आई हो। ये कहते हुए स्नेहा सोमलता पर हंसने लगती है। अपनी घूंघट ओढ़ने वाली बहू की वजह से अपनी सहेली के सामने इतनी बेइज्जती होता देख सोमलता को काफी गुस्सा आता है। ऐसे ही समय गुजरता है और अब गर्मी का मौसम खत्म होकर बारिश का मौसम शुरू हो जाता है। आखिरकार इस गर्मी से छुटकारा मिल ही गया। कितनी तेज बारिश हो रही है, आज तो मैं बारिश में जमकर नाचूंगी। सोमलता अपनी उम्र का लिहाज न करते हुए सीधा छत पर जाती है और बारिश में नहाने लगती है कि तभी उसकी तीनों बहुएं बारिश होता देख छत से कपड़े निकालने के लिए ऊपर आती हैं। गीता, लक्ष्मी, ये माँ जी को क्या हो गया है? वो बारिश में इस तरह नाच क्यों रही हैं? ऐसा लगता है कि माँ जी के ऊपर किसी चुड़ैल का साया आ गया हो। तीनों बहुएं घूंघट ओढ़े अपनी सास के पास जाती हैं। माँ जी आप ठीक तो है ना? आप इस तरह बारिश में भीग क्यों रही हैं? तुम तीनों को पता नहीं, मुझे बारिश में भीगने का काफी शौक है। मुझे बारिश बहुत ज्यादा पसंद है। लेकिन माँ जी, ये पहली बारिश है और पहली बारिश में इस तरह भीगना सही नहीं, आपकी तबीयत भी खराब हो सकती है। चुप करो तुम तीनों और जाकर मेरे लिए गर्मा गर्म पकौड़े बनाओ। अपनी सास की बात सुन बेचारी तीनों घूंघट ओढ़े बहुएं नीचे जाती हैं और किचन में गर्मा गर्म अपनी सास के लिए पकौड़े बनाने लगती हैं। वहीं जब तक बारिश रुक नहीं जाती, सोमलता बारिश में भीगती रहती है। हर साल जब भी बारिश का मौसम आता तो सोमलता हमेशा बारिश के मौसम में भीगती है। ऐसे ही कुछ वक्त गुजर जाता है।
आह, मेरा हाथ। गीता जरा ध्यान से काम करा करो, देखो आज फिर तुमने अपना हाथ जला लिया।
बहुओं, तुम तीनों को घूंघट करने की भला क्या जरूरत है? अरे मैं जानता हूं कि मेरी तीनों बहुएं बहुत संस्कारी हैं।
पिताजी, हम किसी भी कीमत पर अपनी संस्कृति नहीं छोड़ सकते हैं, घूंघट करना तो हमारा धर्म है।
बहू, मेरा काम तो समझाने का था, अब जैसे आगे तुम्हारी मर्जी।
जहां एक तरफ मॉडर्न सास की तीनों बहुएं घूंघट ओढ़ना नहीं छोड़ती, वहीं मॉडर्न सास भी हर दिन बारिश में भीगना नहीं छोड़ती। जैसे ही बारिश शुरू होती तो सोमलता दौड़ी दौड़ी छत पर चली जाती और बारिश में भीगती। आज तो बारिश के साथ साथ कितनी ठंडी ठंडी हवाएं भी चल रही हैं, मगर ये मेरे हाथों पर खुजली क्यों हो रही है? बारिश में भीगते हुए सोमलता के हाथों पर खुजली होना शुरू हो जाती है, जिसके बाद सोमलता जैसे ही नीचे आती है तो उसके हाथों पर दाने निकल आते हैं, जिसे देख उसकी घूंघट वाली बहुएं कहती हैं, अरे माँ जी, आपके हाथ पर ये दाने कैसे निकल आए? लगता है बारिश में भीगने की वजह से निकले हैं। हमने कहा था ना कि ये पहली बारिश है, इसमें मत भीगिए। भला बारिश में भीगने से भी क्या कभी दाने निकलते हैं? आज तक तो नहीं निकले। और ये मुझे समझा भी कौन रहा है जो खुद चौबीस घंटे घूंघट में रहती है। सोमलता अपनी बहू की बात को टालते हुए मुंह बनाकर अपने कमरे में चली जाती है और ऐसे ही वक्त गुजरता रहता है। आचू आचू, लगता है कोल्ड हो गया है, मेडिसिन खानी पड़ेगी। गीता, गायत्री, लक्ष्मी कहाँ रह गई? जरा एक गिलास मेरे लिए गर्म पानी ले आओ। थोड़ी देर में गीता अपनी सास सोमलता के पास गर्म पानी का ग्लास लेकर आती है। ये लीजिए माँ जी गर्म पानी, लेकिन भला आपको इसकी क्या जरूरत थी? दिख नहीं रहा तुम्हें कैसे कोल्ड में मेरी नाक लाल हो गई है, दवाई के लिए मंगवाया है ये पानी। देखा माँ जी बारिश में भीगने का नतीजा, पहले आपके हाथ पर दाने निकल आए और अब जुकाम हो गया आपको। ये कोल्ड मुझे बारिश में भीगने से नहीं बल्कि आइसक्रीम खाने से हुआ है, समझी? अपनी घूंघट वाली बहू के लाख समझाने पर भी सोमलता बारिश में भीगना नहीं छोड़ती और आज तो सोमलता बारिश में भीगने के लिए हील पहनकर छत पर जाती है, जिसे देख उसकी बहुएं कहती हैं, माँ जी आपने ये ऊंची एड़ी वाली जूती क्यों पहनी है? इसमें तो आप गिर जाओगी। ये ऊंची एड़ी वाली जूती नहीं, हाई हील्स है, गंवार कहीं की। और आज मुझे बारिश में भीगते हुए रील बनानी है, इसलिए मैंने ये हील्स पहनी है। अब तुम तीनों देखती जाओ कि कैसे तुम्हारी मॉडर्न सास रील बनाती है। सोमलता छत पर हाई हील्स पहनकर जाती है और बारिश में भीगते हुए रील बनाने लगती है कि तभी अचानक हाई हील्स की वजह से सोमलता का पैर लड़खड़ाता है और वो सीधा गिर जाती है, जिससे उसके पैर में बहुत गहरी चोट आती है। आ, मेरी कमर, आ। माँ जी आप ठीक तो है ना? तीनों बहुएं जल्दी से अपनी सास को पकड़कर नीचे ले जाती हैं। पैर में आई मोच की वजह से डॉक्टर अब सोमलता को पूरे एक महीने का बेड रेस्ट दे देता है।
अब पड़ी रहो एक महीने तक बिस्तर पर। कितनी बार कहा था कि ज्यादा मॉडर्न बनना भी ठीक नहीं है, लेकिन ज्यादा मॉडर्न बनकर बारिश में भीगने की वजह से तुम्हारा क्या हाल हो गया।
पिताजी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं माँ जी, हमने भी आपको कितनी बार समझाया लेकिन आपने हमारी बात नहीं मानी।
सोमलता के साथ साथ गलती तुम्हारी भी है। देखो, अपनी संस्कृति अपनाना गलत बात नहीं है, लेकिन जिस तरह तुम तीनों 24 घंटे घूंघट ओढ़े घर का काम करती हो, हर थोड़ी देर में तुम तीनों को चोट लगती रहती है। ना तो ज्यादा गंवारपन सही है और ना ही ज्यादा मॉडर्न पना। अभी भी वक्त है तुम लोगों के पास अपने आप को बदलने का।
Mahendra अपनी बात सोमलता और उसकी तीनों बहुओं को अच्छे से समझ आ जाती है, जिसके बाद अब तीनों बहुएं घूंघट ओढ़ना बंद कर देती हैं और आराम से सारे काम करती हैं। वहीं मॉडर्न सोमलता भी मॉडर्न कपड़े पहनना और ज्यादा बारिश में भीगना बंद कर देती है।